हेलो दियर स्टुडेंट्स आयम सचिन यू आर वाचिंग मैज बाबा ट्रिक्स इस वीडियो इस फोर क्लास नाइफ एक्सराइज वन पॉइंट वन क्वेस्टन नमबर वा इसने कहा है क्या जीरो एक रैस नमबर है क्या हम उसको पी बाई क्यों फोम में लिख सकते हैं जहां अब पी और q are integers and q notable to 0 तो इसका नस्वर हम डिरग्ली देंगे yes तोगे अब कोशन यह है कि how, दो जीरो को हम लिख सकते हैं जीरो बै वाइन एक इसके आलावाइस को लिख सकते हैं 0 बाइटू जीरो बाई 3 डैस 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 जिसमें से हम बताएंगे Q not equal to 0 हो गया परो सिंपल है question number question number 2 देखो find 6 rational number between 3 and 4 इस ताइप के question में हम क्या करेंगे बिल्कुल सिंपल है जो यह 6 है ना इसमें plus 1 add कर देखो इसका solution देखो करेंगे जो में उसने काया 6 number तो उसमें 1 add करोगा सबसे पहले तो 7 उस 7 को multiply करो जिस भी number के mid में उसने काया कि वो number निकाल करेंगे 3 or 4 में अलग अलग लिखे multiply by 7, divide by 7 नमर इस से multiply by 7, divide by 7 तो यह 7 3 से कितना आगा 21 by 7 या आगा 28 by 7 इसके बीच में कौन कौन से नमर है 6 number देखो फस्स नमर यह हो गया हमारा फस्स नमर तो यह हमारा जो उसने गिवन है अब इसके बीच में देखेंगे हम 22 22 by 7 23 by 7 24 by 7 25 by 7 26 by 7 27 by 7 28 by 7 देखो यह number count कौन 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 है 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 ओके आगा सुन बिलकु सिंपल है अब question number 3 question number 3 question number 3 is find 5 rest number between 3 by 5 and 4 by 5 बिलकु सिंपलर मैथद इसने काया 5 number तो इसका solution हम कैसे करेंगे इसके solution में हम लेंगे 5 में 1 add करेंगे तो 6 है कैसे number आगया जिसको multiply करेंगे कि से 3 by 5 और इसने काया 4 by 5 इसको multiply पर 6 से करो नीचे भी 6 से करो multiply by 6 नीचे डिवाट पर 6 तो 6 3 is 18 5 3 is 30 बस आगया 19 by 30 20 by 30 21 by 30 22 by 30 23 by 30 और यह आगया 24 by 30 जो कि क्या है यह नमब जी तो है जो इसको यहाँ पर भी लिख देते है 18 by 30 यह आगया आगया 24 by 30 यह आगया इसके बीच में किते नमबर आए आपके 5 नमबर 1, 2, 3, 4, 5 और यह सभी क्या है रसल नमबर क्योंकि क्या है P by Q 4 आगया क्योंसर नमबर 4 की बहुत ज़र ज़रे True, False पुचा इसने का Every natural number is a whole number Yes, True अब कैसे जो whole number होता है whole number वो natural number तो होते ही है सारे natural number उसके साथ 0 भी निकलूड कर देंगे तो वो वो number बिलाता है natural number और 0 जो दोनों को मिलाते है whole number Next question हमारा Every integer is a whole number है possible है नहीं है False क्यों है false statement क्योंकि integer के अंदर negative number भी होता है जबकि whole number में 0 और positive number होता है बस इसलिए false है and third statement is third statement है every rest number is a whole number देखो rest number क्या होता है जिसे 3 by 4 4 by 5 minus 4 by 5 तो whole number नहीं है क्योंकि whole number में 0 और natural number होते हैं बस natural number बस ये number होते है whole numbers में जबकि rest number होते है ये इसलिए इसने का है क्यामरी rest number है whole number is false okay please like, share and subscribe एफ्सेय सक्धिमें to